साथियों नमस्कार। आज मैं आपके लिए एक नया और यूनिक सा केस लेकर आया हूँ। आज इस केस के बारे में आज आपको पूरा डिटेल से मैं बताऊंगा कि क्या मैं किस लिए इस गाय का ब्लड कलेक्ट कर रहा हूँ, क्या ये केस है, कैसे इस केस को डायग्नोस किया गया, कैसे इस केस का ट्रीटमेंट किया गया, इसके बारे में जितनी भी जानकारियाँ हैं वो एक एक करके मैं आपके साथ इस वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाला हूँ। तो इसी तरह की प्रैक्टिकली वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपके दिमाग में किसी भी तरह का कोई भी डाउट रहता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे मेंशन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इस वीडियो को देखते हैं। तो गाइज़ ये जो गाय आप अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, इसमें Warts है, पेपिलोमास है, जिसे कि हिंदी में हम कहते हैं मस्से। यानी कि गाय और भैंस में कभी मस्से हो जाते हैं तो हमें कैसे इलाज करना चाहिए, इसके बारे में आज का ये जो वीडियो है ये पूरा प्रैक्टिकली होने वाला है। तो इसी को आप पूरा एंड तक देखिएगा। तो अब यहाँ पर जो मेन बात है वो ये है कि कैसे हम इलाज कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं कि इलाज करने से पहले हमें इनकी पहचान यानी कि इनको डायग्नोस करना आना चाहिए। तो थन के ऊपर आप देख सकते हैं ये जो लंबे लंबे आप देख रहे हैं ये है Warts पेपिलोमाज यानी कि मस्से, और यह पशु के ज़्यादातर थनों के ऊपर और टांगों के आर पार, शरीर के ऊपर, नेक के आर पार हमें देखने को मिल जाते हैं। एक पशु से दूसरे पशु में फैलते हैं और पशुओं से ह्यूमंस में, यानी कि यह पशुओं से इंसानों में भी फैलते हैं। इस बात का भी हमें ध्यान देना होता है। और जब भी हम इनका ट्रीटमेंट करते हैं तो बड़ी ही सावधानी से इनका ट्रीटमेंट किया जाना चाहिए और इनका जो ट्रीटमेंट है वो पशुओं में काफ़ी लंबा चलता है, यानी कि लंबे टाइम तक हमें एनिमल्स में इनका ट्रीटमेंट करना पड़ता है। यहाँ पर आज मैं आपको तीन मेजर तरीके बताऊंगा जिनसे कि हम गाय भैंस में Warts का, मस्सों का इलाज कर सकते हैं, और वह भी प्रैक्टिकली और स्टेप बाय स्टेप। ओके, तो यहाँ पर इन Warts के बारे में मैं आपको और भी जानकारी देना चाहता हूँ। ये एक पशु में दूसरे पशु में फैलते हैं और जब ओनर को ये पता चल जाता है कि उसके गाय भैंस में मस्सों की समस्या है, Warts है, तो तुरंत से पशु चिकित्सक को संपर्क करें और जितना जल्दी हो सके पशु का इलाज करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि अगर आप जितना ज़्यादा देर लगाएंगे उतना ज़्यादा समय ही पशु को रिकवर होने में, ठीक होने में लगेगा। और ये जो समस्या एनिमल्स में देखने को मिल रही है ये आम हो गया है, यानी कि हर चौथा केस हमें Warts का फील्ड में आजकल देखने को मिल रहा है। और कई लोग तो मैंने ऐसे देखे हैं कि जो गाय भैंस दूध देती हैं, ठीक है, दूध देती हैं और उनमें मस्से हुए हैं तो वो इलाज ही नहीं कराते हैं और उसी उन मस्सों से ही जो थनों के ऊपर मस्से हुए हैं, इतने ज़्यादा मस्से हुए हैं, फिर भी पशु का दूध उतार रहे हैं, मिल्किंग कर रहे हैं, तो यह नहीं करना चाहिए। हमें पहले पशु का अच्छी तरह से इलाज करना चाहिए, क्योंकि इससे हमें भी जो पशु का दूध हम निकालते हैं, हाथ लगाते हैं, उससे हमें भी यानी कि इंसानों को भी कई तरह की जो दिक्कत है वो आ सकती है। तो इसीलिए पहले पशु का इलाज कराएं, उसके बाद ही जो दूध होता है पशु का वो हमें निकालना चाहिए। तो चलिए अब हम इसके ट्रीटमेंट की बात करते हैं कि अगर आपकी गाय भैंस में Warts हैं, मस्से हैं, तो उसका हमें क्या इलाज करना चाहिए। तो सबसे पहला जो इलाज की विधि है वो है ऑटोहेमोथेरेपी। यानी कि ऑटोहेमोथेरेपी का मतलब ये है कि हम जिस गाय को मस्से हुए हैं उसी गाय का 20 एम एल ब्लड जुगुलर वेन से कलेक्ट करेंगे और कलेक्ट करने के बाद तुरंत से ज्यों ही कलेक्ट करेंगे, कलेक्ट करने के तुरंत बाद ही हम क्या करेंगे कि 10 एम एल जो ब्लड है वो हम उसको इंट्रामस्कुलर और 10 एम एल जो ब्लड है वो हम उसको सबकट विधि से दे देंगे। तो गाइज़ यहाँ पे ऑटो हेमो जो थेरेपी होती है, इसमें जो ध्यान देने वाली बात होती है वो ये होती है कि ज्यों ही हम तुरंत से पशु में ब्लड जुगुलर वेन से कलेक्ट करते हैं तो तुरंत से ही हमें उसको इंट्रामस्कुलर और सबकट दे देना है, नहीं तो फिर ब्लड क्या है कि एकदम से क्लॉट भी हो जाता है, तो फिर हमें प्रॉब्लम आ सकती है। और ये जो ऑटो हेमोथेरेपी जो प्रक्रिया होती है ये काफ़ी पुरानी प्रक्रिया है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमें पशुओं में Warts की कंडीशन में देखने को मिल जाता है। और ये जो ऑटो हेमोथेरेपी है इसको हम जैसे आज पशु में लगा रहे हैं तो सात दिन के बाद दोबारा से हमें ऑटो हेमोथेरेपी को अपनी गाय या फिर भैंस में रिपीट करना है पूरे सात दिनों के बाद। और यहाँ पर ये जो तरीका है ये फर्स्ट तरीका हो गया पशु में Warts की जो समस्या है उसका इलाज। बिल्कुल सही तरह से हमें इस तरह का जो इलाज है पशु में करना चाहिए। अब दूसरा जो मेजर तरीका है उसके लिए हम यहाँ पर इंजेक्शन का इस्तेमाल करेंगे। तो जो इंजेक्शन है इस इंजेक्शन का नाम है एंथोमेलाइन और इस इंजेक्शन के ऊपर मैंने पूरा प्रैक्टिकली वीडियो बनाया है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, जाकर आप उस वीडियो को चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर वायल से मैं जो है इस इंजेक्शन को भर रहा हूँ। तो यहाँ पर ये हीफर है, तो हीफर में हम इसको 10 एम एल इंट्रामस्कुलर लगाने वाले हैं। तो 10 एम एल हम पूरा इसमें ले लेंगे और जैसे कि बड़ी गाय है या फिर भैंस है तो उसमें हम 20 एम एल भी यहाँ पर ले लेंगे बॉडी वेट के अनुसार। तो यहाँ पर 10 एम एल हमने ले लिया है और ये जो एंथियोमेलाइन इंजेक्शन होता है इसको हमेशा ही इंट्रामस्कुलर रूट से पशु में दिया जाता है और हमेशा ही डीप इंट्रामस्कुलर, ये आप देख सकते हैं इसको हम डीप इंट्रामस्कुलर इस इंजेक्शन को लगा रहे हैं। और अब हम इसको तीसरे दिन यानी कि तीसरे दिन इसको रिपीट किया जाएगा। और इस इंजेक्शन का हम ज़्यादातर इस्तेमाल जो है चार या पाँच बार पशु में करते हैं। और ये जो इलाज का है दूसरा जो अटेम्प्ट है, यानी कि वाट्स या पशु में जो मस्से का इलाज है, ये दूसरा तरीका हो गया जिसकी सहायता से हम पशु में मस्सों का इलाज कर सकते हैं। अब यहाँ पर गाइस देखिए, आप देख सकते हैं कि इसके थनों के ऊपर अब ये हीफर है, अभी इसके थनों के ऊपर और टांग, पिछली टांग के ऊपर यहाँ जहाँ पर मैंने हाथ लगाया, यहाँ पर देख सकते हैं कि कितने बड़े बड़े यहाँ पे वाट्स हैं। और यहाँ पे मैं ऑइंटमेंट का यूज़ कर रहा हूँ, तो ये कौन सा ऑइंटमेंट है और इसका भी मैं आपको पूरी जानकारी जो है इस वीडियो में आगे देने वाला हूँ। तो यहाँ पर गाइस हमने ऑटो हेमोथेरेपी थेरेपी का जो है सबसे पहले इस्तेमाल किया है और दूसरा जो हमने यहाँ पे जो एंथोमेलाइन का जो इंजेक्शन आता है उसका भी यहाँ पर हमने इस्तेमाल किया है। और यहाँ पर ये दोनों जो प्रक्रिया है ये हमें साथ में करनी है, यानी कि हमें ऑटो हेमोथेरेपी का भी इस्तेमाल करना है और जो हमने इंजेक्शन का इस्तेमाल किया एंथोमेलाइन, उस इंजेक्शन का भी हमें यहाँ पर उपयोग करना है। अब उपयोग करने के बाद यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जब हम इसको देखेंगे तो ओनर को ये भी ध्यान रखना है कि इंजेक्शन का इस्तेमाल करने के बाद और ये सब करने के बाद पशु में कितना आराम लिया है। तो ये जो है हमें ओनर से बातचीत करते रहना है। और यहाँ पर अब जो मेन बात है वो मैं यहाँ पर आपके साथ अब शेयर करने वाला हूँ। यहाँ पर जहाँ जहाँ पशु में मस्से हुए होते हैं, पेपिलोमास हुए होते हैं, वाट्स हुए होते हैं, तो वहाँ पर अब हमें जो एक ऑइंटमेंट आता है वो मैं आपको यहाँ पर अब दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप नज़र मारिए इन वाट्स के ऊपर और ये आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर जो ऑइंटमेंट का हम यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं उस ऑइंटमेंट का नाम है थूजा। थूजा क्रीम आती है और फील्ड में काफ़ी अच्छा जो है इसका रिज़ल्ट है। आप इस्तेमाल में लाइए, आपको हंड्रेड परसेंट इसमें रिज़ल्ट मिलेगा। ये आप देख सकते हैं मेरे हाथ में ये अभी कैमरे का थोड़ा सा ब्लर है, अभी आपको देखने को मिल जाएगा। ये आप देख सकते हैं अभी जो है आपको देखने को मिल रहा होगा थूजा। ये आप देख सकते हैं ये ऑइंटमेंट है और ये आपको हर एक मेडिकल स्टोर में, जो वेटनरी का मेडिकल स्टोर है वहाँ पर इजीली देखने को मिल जाता है। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, ये वाट्स का गाइस पूरा ट्रीटमेंट है, पूरा प्रैक्टिकली ट्रीटमेंट है। ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आपको मैं वाट्स का हर एक जानकारी दूं कि कैसे कैसे इलाज किया जा सकता है और कैसे आप वाट्स के केस में, पेपिलोमा के केस में, पशु के मस्से के केस में सौ प्रतिशत का जो रिज़ल्ट है वो पा सकते हैं।
अब ये सब जो हम कर रहे हैं इससे काफ़ी हद तक पशु को आराम मिलेगा। तो यहाँ पर ये जो ऑइंटमेंट है इसको मैं निकाल रहा हूँ और निकालने के बाद इसको अपने हाथ में आप देख सकते हैं इस तरह से ये मैं निकाल रहा हूँ यहाँ पे। और हम जस्ट निकालने के बाद हम क्या करेंगे कि इसको जहाँ जहाँ भी पशु के जिस जिस हिस्से में भी Warts हुए हैं, मस्से हुए हैं, वहाँ वहाँ पर सिंपली जो है सिंपल तरीके से जो है हम वहाँ पर ये जो ऑइंटमेंट है, ये जो थूजा क्रीम है, उसका इस्तेमाल करेंगे। आप देख सकते हैं पूरा हमें अच्छी तरह से यहाँ पे इसको लगाना है, यानी कि एक तरह से आप कह सकते हैं कि मालिश यहाँ पे हमें करनी है अच्छी तरह से। जहाँ जहाँ भी हमें Warts देखने को मिलते हैं वहाँ पे इस क्रीम का हमें इस्तेमाल करना है। ये आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह से हमें इसे लगाना है इस तरह से, ये आप देख सकते हैं ये। और इसके जो सबसे बड़ा जो Warts हुआ है वो आप देख सकते हैं कि पीछे वाली जो टांग है उसमें जहाँ पर मैंने भी हाथ लगाया हुआ ये काफ़ी बड़ा है ये, और ओनर ने हमें बहुत समय के बाद सूचना दी है, तो इसीलिए हम तीनों तरीक़ों से इसका इलाज कर रहे हैं। यहाँ पे हमने ऑइंटमेंट का इस्तेमाल किया है, थूजा का, एंथोमेलाइन इंजेक्शन का इस्तेमाल किया है, ऑटो हेमोथेरेपी का इस्तेमाल किया है। इन सभी के बारे में मैंने आपको पूरी जो जानकारियाँ हैं वो दे दी है, कब कब हमें करनी है, कितने टाइम के बाद हमें रिपीट करना है। और ये जो ऑइंटमेंट है इसको हम ओनर के पास दे देंगे और ये समय हर समय इसको, जैसे कि हमने आज लगा दी है तो कल भी थोड़ा सा इसको लगा लें, इसी तरह से इसको जो है इनको लगाना है। और फिर ये देखना है कि कितने समय के बाद, यानी कि कितने टाइम के बाद पशु में मस्सों में आराम हो रहा है। अब जैसे हमने ये सभी कर लिया है तो पशु को बहुत जल्द जो आराम है वो देखने को मिल जाएगा। तो गाइज़ आप में से काफ़ी सारे लोग, जो मैंने पहले वीडियो डाला था ऑटो हेमोथेरेपी का, तो काफ़ी सारे लोगों के ये कमेंट आए थे कि आप हमें Warts के ऊपर पूरा प्रैक्टिकली वीडियो बनाकर दिखाइए। तो मैंने आपको पूरा प्रैक्टिकली वीडियो बता दिया है कि कैसे आप इसमें ट्रीटमेंट कर सकते हैं, कौन-कौन से इंजेक्शन, मेडिसिन, जो भी चीज़ें हैं वो मैंने आपको हर एक जानकारी दी स्टेप बाय स्टेप। तो इसी तरह की प्रैक्टिकली वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और किसी भी प्रकार का डाउट रहता है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए।